hello friends, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये फैब्रिक लिया है। यहाँ पर ये ब्रॉकेट का फैब्रिक है, जिसका मेजरमेंट यहाँ से देखिए ये सेवन बाई एट इंच है, लेकिन यहाँ पर सेवन बाई सेवन का मतलब मुझे एक स्क्वायर पीस लेना है, तो ये जो टुकड़ा था मैंने वही टुकड़ा ले लिया है। अब इसको हम यहाँ से इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और एक फोल्ड हम यहाँ पर इसको और कर लेंगे। एंड टोटल हमें यहाँ पर इसको फोर फोल्ड करना है। फोर फोल्ड करने के बाद हम यहाँ से जो कॉर्नर है, इस कॉर्नर से हम मेजर करना शुरू करेंगे। ये यहाँ पर मैं ये यहाँ तक मेरा 3.5 है, तो 3.5 पे मैंने यहाँ पर देखिए एकदम कॉर्नर में एक निशान लगा लिया है और इस साइड भी मैं यहाँ पर 3.5 पे एक निशान इस तरफ लगा लूँगी और इसी तरह बीच में भी लगा लूँगी। मतलब थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें निशान लगा लेने हैं जिससे हमारा यहाँ पर एक सर्किल बन जाए। ये देखिए, मैं यहाँ पर सारे पॉइंट को मिलाते हुए मैंने एक सर्किल बना लिया है। अब मैं इसको यहाँ से इसको कट कर लूँगी। देखिए, मैंने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद इसी तरह हमें यहाँ पर इस पीस पे भी यहाँ पर इसके ऊपर रखते हुए मैं इसको भी यहाँ से कट कर लूँगी। यहाँ पर इस पीस को कट कर लिया है। हमारे यहाँ पर दो पीस कट हो गए हैं। अब हमें इसी की साइज़ के यहाँ पे देखिए फॉर्म चाहिए और इसी की साइज़ की हमें यहाँ पर लाइनिंग चाहिए। तो हम पहले यहाँ पर लाइनिंग को रखेंगे, उसके ऊपर फॉर्म को रखेंगे और उसके ऊपर जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको रखते हुए मैं यहाँ पर देखिए राउंड में इसको स्टिच कर दूंगी और इधर भी यहाँ पर इन तीनों को बराबर सेट करते हुए मैं इसको यहाँ भी इसको स्टिच कर लूँगी। तो यहाँ से यहाँ से इसको स्टिच कर लिया है इसको। अब हमें यहाँ पर इस पर हैंडल लगाना है। तो हैंडल, इसका हैंडल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इसका फैब्रिक लिया है, यहाँ से नाइन इंच और इधर से यहाँ से इसका यह है जो थ्री इंच। इसको हम इस तरीके से यहाँ से इसको फोल्ड करेंगे, फिर एक फोल्ड इधर से करेंगे और फिर एक फोल्ड और करके इस तरीके से हम यहाँ पर एक इस, इसको स्टिच कर देंगे और यहाँ पर इसको स्ट्रैप को रेडी कर लेंगे। देखिए, मैंने ये हैंडल बना लिया है। हैंडल बनाने के बाद हमें यहाँ पर हमारा एक पार्ट लेना है और एक पार्ट को हम यहाँ पर पहले सेंटर में देख लेंगे। सेंटर में हम इसको लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे या आप किसी भी, किसी से भी आप इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लीजिए। हमारा सेंटर पॉइंट आ गया है। सेंटर पॉइंट के हमें यहाँ पर इस तरफ पहले यहाँ पर मैं इसको पिनअप कर देती हूँ। यहाँ पिनअप कर लिया। ये देखिए, यहाँ से हमारा राउंड शेप से कुछ इतना टू इंच एक्स्ट्रा है। इस पार्ट को हम यहाँ लगाएंगे और यहाँ लगाने पर भी हम यहाँ पर एक पिनअप कर देंगे। देखिए, मैंने यहाँ पर पिन की हेल्प से दोनों कॉर्नर्स को सेट कर दिया है। अब हमें यहाँ पर इसको स्टिच इस तरीके से करना है कि यहाँ स्टिच करेंगे, फिर यहाँ वापस आएंगे और इसको यहाँ तक स्टिच करेंगे। दूसरी तरफ भी हम यहाँ पर यानी वन पॉइंट इंच या वन पॉइंट फाइव इंच तक आप यहाँ तक इससे दूर तक स्टिच कर लीजिए। फिर देखिए हमारा यहाँ पर ये, ये हैंडल कुछ इस तरीके से बन जाएगा।
यहाँ पर ये पकड़ने के लिए हमारा यहाँ पर ये हैंडल बन जाएगा। हैंडल पर स्टिच करने के बाद मैं यहाँ पर इसी जो हमने जहाँ पर हैंडल लगाया है उसी के पीछे मैं यहाँ पर ट्रांसपेरेंट शीट लगा रही हूँ। ये देखिए ट्रांसपेरेंट शीट मैंने यहाँ पर हाफ ली है। देखिए इस तरीके से मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। इसका मेजरमेंट कितना है, ये यहाँ से इसके ट्रांसपेरेंट शीट का साइज़ है फाइव इंच और इधर से इसके ट्रांसपेरेंट शीट का साइज़ है यहाँ से सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो पहले हम यहाँ पर ट्रांसपेरेंट शीट में पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग लगाने के लिए हम यहाँ पर इस फैब्रिक के ऊपर यहाँ पर इसको स्टिच कर देंगे। देखिए मैंने यहाँ से इसको स्टिच कर दिया है। स्टिच करने के बाद इस पार्ट को इस तरीके से ओपन करेंगे और एक फोल्ड हम यहाँ करेंगे, एक फोल्ड फिर से वहाँ पर यहाँ पर स्टिच फोल्ड करते हुए मैं एक स्टिच यहाँ लगा लूँगी, जिससे हमारे यहाँ पर पाइपिंग लग जाएगी। देखिए मैंने यहाँ पर ये पाइपिंग लगा ली है। पाइपिंग लगाने के बाद हमें इस पार्ट को लेना है। ये देखिए बेल्ट को हमें इस तरीके से रखना है और रखने के बाद हम यहाँ पर इस पार्ट को यहाँ ऐसे रखेंगे और यहाँ पर जो हमारी ये शेप है उसी शेप में इसमें हम यहाँ पर इसको यहाँ तक इसको स्टिच कर लेंगे। यहाँ स्टिच करने के बाद जो हम हैंडल लगाएंगे, हैंडल को थोड़ा सा इस तरीके से ऊपर कर लेंगे जिससे हमारा स्टिच ना आए। और उसके बाद हम यहाँ पर सेंटर में भी एक सिलाई, यहाँ सेंटर में भी सिलाई लगा लेंगे। हमारे यहाँ पर बेल्ट को स्टिच नहीं करना है, बेल्ट को थोड़ा हम इस तरीके से साइड में कर लेंगे और साइड में करने के बाद हम यहाँ पर एक बीच में भी इसको स्टिच कर लेंगे। इसको यहाँ से स्टिच कर लिया है, साथ साथ मैंने इसको यहाँ से भी स्टिच कर लिया है। जो भी हमारा ये एक्स्ट्रा पार्ट होगा अब हम इसको कट कर लेंगे। देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद यहाँ पर देखिए ये हमारा जो ऊपर का जो टॉप पार्ट था, टॉप पार्ट बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पर देखिए हमारे यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर ये टू पॉकेट भी बन गई है। अब हमें यहाँ पर हमारे इस सर्किल को यहाँ से पूरे राउंड में इसको मेज़र कर लेंगे। देखिए मैं इस तरीके से इसको रखते हुए मैं पूरे में इसको मेज़र कर लूँगी इसको। यहाँ से देखिए ये मेरा यहाँ पर ये twenty three point half inch आया है, तो मैं यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा यानी twenty four point half inch का यहाँ पर मैं फैब्रिक ले रही हूँ। ये देखिए मैंने इसकी लेंथ यहाँ पर टू पॉइंट ये ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव इंच की लेंथ ली है और इसकी जो विथ है यहाँ से मैंने इसकी विथ यहाँ पर सिक्स इंच की ली है। देखिए सिक्स इंच की इसकी विथ है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको छोटा बड़ा बना सकते हो। यहाँ पर नीचे मैंने लाइनिंग का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ फॉर्म शीट लगाई है और ऊपर हमारा यहाँ पर मेन फैब्रिक है। जो हमने पार्ट इसको रेडी किया था उस पार्ट में से मैं यहाँ पर फाइव इंच का फैब्रिक निकाल दूंगी। देखिए मैंने यहाँ पर फाइव इंच का फैब्रिक निकाल रही हूँ। देखिए मैंने फाइव इंच का फैब्रिक निकाल दिया, इसको हम अब साइड में कर देंगे। और जो हमारा बाकी जो बचा फैब्रिक है हमें उसी की साइज़ की यहाँ पर जिप चाहिए। देखिए उसी के साइज़ की ये ये जिप है। इस जिप को हमें इसके अंदर जॉइंट करना है, तो हम यहाँ पर इसके ऊपर उल्टी रखेंगे जिप को इस तरीके से, और उसके साइज इसी की साइज़ का हम यहाँ पर लाइनिंग लेंगे और इस लाइनिंग को मैं यहाँ पर जिप के ऊपर रखूँगी।
और इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको स्टिच कर दूँगी। देखिए मैंने इसको यहाँ से स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद इसको हम इस तरीके से ओपन करेंगे और लाइनिंग को नीचे की तरफ करेंगे। यहाँ से देखिए चारों तरफ से मैं इसको स्टिच कर दूँगी। मैंने इसको यहाँ से इसको स्टिच कर लिया है। देखिए यहाँ पर मैंने इसको अपर स्टिच भी कर लिया है, जिससे अच्छे से हमारे यहाँ पर जिप सेट हो गई है। अब हमने जो फाइव इंच का जो पार्ट काटा था इसमें से ही उस पार्ट को लेना है और उसी की साइज़ की हमें यहाँ पर लाइनिंग लेनी है। अब हम उस यहाँ पर इस लाइनिंग में यहाँ पर मैं पॉकेट बना रही हूँ, तो ट्रांसपेरेंट पॉकेट बना रही हूँ। जिस तरीके से अभी हमने पहले पाइपिंग लगाई थी वैसे ही मैंने यहाँ पाइपिंग लगा ली है। अब हमें यहाँ पर लाइनिंग को लेना है और लाइनिंग के ऊपर हम यहाँ पर इस तरीके से पॉकेट को रखेंगे और यहाँ पर तीन तरफ से मैं इसको स्टिच कर दूँगी। देखिए मैंने यहाँ पर पॉकेट लगा ली है, यहाँ पर हमारी ये पॉकेट बन के रेडी है। अब हमें यहाँ पर जो हम जिस पे जिप लगाई थी उस पार्ट को लेना है। इसमें हमारे जो ये पॉकेट है, पॉकेट देखिए इस तरीके से यहाँ रहनी चाहिए, इस तरीके से। तो हम देखिए पहले इस तरीके से इसको सेट कर लिया है। सेट करने के बाद इसको हमें यहाँ से उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद हमें यहाँ को इसके ऊपर रखना है और उसके बाद हमें इस पार्ट को हमें यहाँ पर इसके उल्टा रखना है और इसको यहाँ से हम इसको स्टिच कर देंगे। देखिए मैं इसको यहाँ से स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद ये वाला पार्ट हमारा इस तरीके से ऊपर आएगा और ये वाला पार्ट यहाँ आएगा। तो अब इसको हम यहाँ से अपर स्टिच कर लेंगे और अपर स्टिच करने के बाद अब हमें यहाँ पर इस वाले पार्ट को यहाँ पर इसको पहले आप इसको स्टिच कर लीजिए। लाइनिंग और स्टिच नहीं कर रही हूँ मैं, सिर्फ इसको स्टिच कर लीजिए। स्टिच करने के बाद आप यहाँ से देखिए इसको पूरे को इस तरीके से एक बार राउंड राउंड कर लीजिए, जिससे हमारा जो यहाँ पर जो लाइनिंग है ये वाली, वो लाइनिंग यहाँ आ जाए। और यहाँ आने के बाद इसको हम यहाँ पर भी स्टिच कर देंगे। देखिए मैंने इसको यहाँ से स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद अब इसको इस तरीके से बाहर निकालते हुए सीधा कर लेंगे इसको। देखिए मैंने इसको सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद अब हम यहाँ पर और यहाँ पर अपर स्टिच कर लेंगे। और अपर स्टिच करने के बाद देखिए हमारी यहाँ पर ये देखिए छोटी सी एक पॉकेट भी बन गई है। अब हमें यहाँ पर इसके सेंटर पॉइंट निकाल लेते हैं पहले। देखिए यहाँ से जो हमारे पार्ट है इन पार्ट को इस तरीके से हम यहाँ पर पकड़ेंगे और पकड़ने के बाद मैं यहाँ पर एक निशान लगा दूंगी। देखिए सेंटर का निशान लगा दिया है। इसी तरह दूसरी तरफ भी मैं यहाँ पर इसको पकड़ते हुए मैं यहाँ भी एक सेंटर में निशान लगा दूंगी। इसी तरह यहाँ भी बराबर इस साइड भी। देखिए मैंने यहाँ पर निशान लगा लिए हैं। निशान लगाने के बाद अब हमें यहाँ पर कोई भी एक राउंड वाली शेप लेनी है। इसका भी सेंटर पॉइंट निकालेंगे तो यहाँ से देखिए इसका सेंटर पॉइंट यहाँ है, फिर भी हम एक फोल्ड करके इस तरह से हम यहाँ पर इसका भी सेंटर पॉइंट निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पर और दूसरी तरफ यहाँ पर, ये देखिए सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। अब हमें यहाँ पर देखिए इस पार्ट को यहाँ पर ऐसे रखना है ये रहा सेंटर पॉइंट इसका। और जो ये वाला पार्ट है हमारा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये इस तरीके से लगेगा। ये पॉकेट यहाँ इस तरफ और ये पॉकेट भी इस तरफ। तो इस वाले सेंटर पॉइंट को इस वाले सेंटर पॉइंट से मिलाना है। तो हम देखिए जैसे इसके नीचे पीछे रख रही हूँ और पीछे रखते हुए दोनों सेंटर पॉइंट को ये रहा सेंटर पॉइंट और एक ये रहा सेंटर पॉइंट, इन दोनों सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए मैं यहाँ पर एक पिनअप कर लूँगी। देखिए मैंने यहाँ पर इसको पिन कर दिया है। इसी तरह मैंने यहाँ पर भी देखिए एक निशान यहाँ लगाया था, एक निशान मैंने यहाँ लगाया था। इसी को भी आप इस तरीके से यहाँ पिनअप कर दीजिए। देखिए मैंने इसको यहाँ भी पिन कर दिया है। पिनअप करने के बाद अब आप यहाँ पर इस तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पर और पिनअप कर लीजिए, जिससे हमारा यहाँ पर पूरे राउंड में सेट हो जाए। अब यहाँ पर मैं इसको देखिए इस तरीके से पकड़ते हुए पूरे को यहाँ पर पूरे राउंड में यहाँ पर मैं पूरे में इसको स्टिच कर दूंगी। इसी तरह जो हमारा पीछे वाला ये पार्ट है, इसमें देखिए यहाँ पर हमें वैसे कोई भी पॉइंट की जरूरत नहीं है। यहाँ पर हमें कोई पॉइंट की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे पर हमारे कोई भी पॉकेट नहीं है। तो आप कहीं भी इसको स्टार्ट कर लीजिए। यहाँ से पिन, एक पिन यहाँ लगा लीजिए, एक पिन यहाँ लगा लीजिए, एक पिन इस तरफ और एक पिन इस तरफ यहाँ पर लगाते हुए आप यहाँ पर पूरे राउंड में इसको स्टिच कर लीजिए। यहाँ पर ये राउंड शेप में दोनों तरफ से इसको स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद इस तरीके से हमारा बॉक्स तो बन के रेडी है, लेकिन यहाँ पर जो स्टिच चाहिए इसको हमें यहाँ से फिनिश करना है। तो मैंने यहाँ पर देखिए ये पाइपिंग के लिए फैब्रिक कट कर लिया है। इसको हम यहाँ से देखिए ये मेरा यहाँ पर ये राइट साइड है, राइट साइड की तरफ से यहाँ पर पीछे की इस तरफ से हम इसको थोड़ा सा फोल्ड करेंगे। आप यहाँ से इसको बराबर भी कर लीजिए, इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद आप कहीं से भी पर जितना हो सके आप पीछे से स्टार्ट करें ताकि हमारा यहाँ पर जॉइंट हो वो पीछे की तरफ आ जाए। तो मैं यहाँ से नीचे से देखिए ये पाइपिंग को यहाँ से, ये हमारा राइट साइड है, इसको यहाँ से मैं इस तरीके से लगाना शुरू करूँगी। जहाँ जहाँ हमने जो बस ये स्टिच किया है, बस स्टिच के ऊपर इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको पाइपिंग को पूरे में राउंड में इसको लगा लूँगी और नीचे की तरफ भी हम यहाँ पर लगा लेंगे। देखिए एक तरफ मैंने अभी नीचे की तरफ से ये पाइपिंग लगा ली है, ऊपर नहीं लगाई है। नीचे की तरफ देखिए मैंने यहाँ पर नीचे की साइड से लेते हुए पाइपिंग को लगा लिया है। अब पाइपिंग को इस तरीके से यहाँ से देखिए मैंने यहाँ पर ये फोल्ड करते हुए लगाया था और यहाँ से पीछे से उसके ऊपर ये जॉइंट आ गया है। तो अब इसका हम यहाँ पर इसको इस तरीके से थोड़ा फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद एक फोल्ड हम यहाँ पर जो हमारी स्टिच है उस स्टिच के ऊपर इस फोल्ड को लेके आ जाएंगे। इस तरीके से हम पूरे में फोल्ड करते हुए यहाँ पर पाइपिंग को अटैच कर लेंगे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करती रहूंगी और यहाँ पर पूरे राउंड में इसको स्टिच कर लूंगी।
यहाँ पर पूरे राउंड में यहाँ पर देखिए पाइपिंग लगा ली है, नीचे भी लगा ली है। यहाँ पर ये हमारा बॉक्स बनके बिल्कुल रेडी है। अब इस तरीके से हम अपने यहाँ पर इसको जिप को ओपन करेंगे और जिप को ओपन करने के बाद हम हमारे यहाँ पर देखिए इस तरीके से सामान को एडजस्ट कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी कर सकते हो। यहाँ पर हमें ट्रैवलिंग करनी हो तो ट्रैवलिंग के अकॉर्डिंग या कैसे भी करके हम अपने यहाँ पर सामान को इस तरीके से एडजस्ट कर लेंगे। देखिए अपने सारे सामान को इस तरीके से एडजस्ट करके आप अपने बॉक्स को इस तरीके से आप इसको बंद करके और अपने यहाँ पर जिप को लॉक करके हम यहाँ पर अपने इस हैंडल की हेल्प से इसको कैरी भी कर सकते हैं। और चाहो तो आप यहाँ पर अलमीरा में रखने के लिए या ट्रैवलिंग के लिए किसी भी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज का वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching.